सोचिए जरा, अगर शिक्षा के मुद्दे पर राजनीति हो तो कैसा लगेगा। बिहार में स्थितियां इतनी ज्यादा खराब हो चुकी है, उसके बाद भी बिहार के चीफ मिनिस्टर यानी कि नीतीश कुमार शिक्षा को लेकर बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे हैं। सोचिए नीतीश कुमार कितने सारे बच्चों का भविष्य खराब कर रहे हैं। इसको लेकर हाल ही में एक वीडियो भी वायरल हुई थी जब एक बच्चे का नाम था सोनू। सोनू ने भी नीतीश कुमार से बोल दिया था कि बिहार की शिक्षा व्यवस्था काफी ज्यादा खराब है, लेकिन इसको लेकर कोई भी काम क्यों नहीं होता है। अब बात करते हैं एक वीडियो की जो सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रही है, वो है मगध यूनिवर्सिटी की। सोचिए मगध यूनिवर्सिटी बिहार की जानी मानी यूनिवर्सिटी है, उसके बाद वहां के छात्र वो हालत हो गए हैं जहां पर रो रहे हैं, आंसू बहा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमारा पूरा साल खराब हो रहा है, हमारा रिजल्ट नहीं आ रहा है और इसको लेकर सरकार कुछ नहीं कर रही है। और साफ ये कह दिया है कि नीतीश कुमार को सिर्फ अपनी कुर्सी से प्यार है, ना कि बच्चों के भविष्य से। सोचिए जरा कि बच्चों का भविष्य कितना ज्यादा खराब हो रहा है। एक साल होने को आ गया है, बच्चों के रिजल्ट नहीं आ रहे हैं, बच्चों के अभी तक सिलेबस कंप्लीट नहीं हुए हैं और सरकार इसको लेकर कोई भी काम नहीं कर रही है। बिहार के जो शिक्षा मंत्री हैं उनको सब कुछ पता है और वो खुद एग्री करते हैं, उसके बाद भी कोई भी बड़ा काम नहीं हो रहा है इस पूरे मामले में। एक वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो रही थी, हम चाहते हैं कि जिस तरीके से छात्र रो रही है, अपना दर्द बयान कर रही है, आप इसका दर्द सुने।
एक बार डिग्री के लिए दौड़ो, एक बार रिजल्ट एग्जाम देने के लिए दौड़ो, रिजल्ट के लिए दौड़ो, फिर नौकरी के लिए दौड़ो।
मगर यही सरकार है जो कहती है बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ।
हाँ, मेरे पास मेरे पास कोई कोई वर्ड नहीं निकल रहा, बस अब अब।
आपने इसका दर्द सुना, किस तरीके से साफ कह दिया है कि हमें रिजल्ट चाहिए क्योंकि हमारा पूरा करियर खराब हो रहा है। और ये सिर्फ बात बिहार की नहीं है, क्योंकि देश में बेरोजगारी इसलिए बढ़ती जा रही है क्योंकि सरकार नौकरियां नहीं निकाल रही है और साथ ही जो बच्चे कॉलेज में पढ़ रहे हैं, सोचिए वो ही कहीं ना कहीं बड़े-बड़े अफसर बनते हैं, डॉक्टर बनते हैं, इंजीनियर बनते हैं। और उसके बाद बिहार में ये चल रहा है, जहां बिहार की जानी मानी यूनिवर्सिटी यानी कि मगध यूनिवर्सिटी, और वहां पर बच्चे इस तरीके से गिड़गिड़ा रहे हैं कि हमारा रिजल्ट दे दीजिए क्योंकि हमारा पूरा भविष्य अंधेरे में जा रहा है, और वहां की सरकार सिर्फ चुप्पी साधी बैठी हुई है। तो सोचिए बिहार का क्या हाल हो रहा है, क्यों बिहार हमेशा से गिरता आ रहा है। सिर्फ सरकार अपनी कुर्सी पर काम कर रही है, शिक्षा व्यवस्था पर लेकर ज्यादा काम नहीं करती। तो क्या लगता है कि बिहार की सरकार को इस पर कोई काम करना चाहिए कि अभी भी क्या सिर्फ कुर्सी संभाले बैठे रहना चाहिए? तो अपनी राय जरूर साझा करिएगा और भी अपडेट्स के लिए बने रहे outhum news के साथ। धन्यवाद।